आज गुरुवार 18 ओक्टूबर को सोने के भाव में लगातार दूसरे दिन तेजी आई है और देश के ज्यादतर शेहरों में बुलियन मारकेट में गोल्ड का दाम करवा जौत से पहले बढ़ने लगा है जूलर्स के मताविक तेवहारों के मौसमें बड़ी हुई डिमांड के चलते सोने की कीमतों में ये उच्छाल आया है इसके अलावा चांदी की कीमत भी बड़ी हुई दर्ज की गई है जो की 96,900 रुपे प्रती किलोग्राम पर बनी हुई है कल के मुकाबले में 100 रुपे की तेजी यहां देखी जा रही है चलिए अब जानते हैं देश के बड़े श्रहरों में सूने और चांदी का क्या कुछ भाव आज के लिए ट्रेट कर रहा है सबसे पहले बात दिल्ली की तो दिल्ली, नॉइडा, गाजियाबाद, लखनओ और जयपूर में 24 केरट का दाम है 98,270 रुपे प्रती 10 ग्राम भुवनेश्वर, मुंबई और कोलकाता में 24 केरट 78,120 रुपे प्रती 10 ग्राम और 22 केरट 71,107 रुपे प्रती 10 ग्राम असके लाव अगर हम लोग बात करें चेन नहीं की तो चेन नहीं में 24 केरट का दाम है 98,120 रुपे, 22 केरट 71,610 रुपे वही बैंगलूरू और हैदराबाद में भी आपको सेम प्राइस देखने को मिलेगा 24 केरट 78,120 रुपे और 22 केरट 71,610 रुपे चलिए अब जाते जाते समझ लेते कि सोने की कीमतों में बढ़ोतरी का कारण क्या है तो देश भर में सोने की कीमतें कई फैक्टर्स के ओपर डिपेंड करती है जिनमें इंटरनेशनल मारकेट में सोने की स्थुती और करन्सी एक्स्चेंज रेट चामिल है वैश्विक बाजार में जब सोने की कीमतों में उच्छा लाता है तो इसका अज़र भारतिय बाजार पर भी बढ़ता है और इसके अलावा त्योहारों की सीजन में बढ़ती मांग भी सोने की कीमतों में अजाफा करती है तो ये कारण है कि जिसके वज़े से सोने के दाम एक बर फिर से बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं और आपने all time high पर इस वक्ते ट्रेड कर रहे हैं करवाचौत से पहले भी काफी जादा demand देखी जा रही है इस वज़े से भी जो prices हैं वो काफी जादा बढ़ गए हैं आप daily basis पर gold और silver के price जानना चाहते हैं तो आप facebook पेज़ पर हमें follow कर सकते हैं इसके रावा good returns के यूटिप चानल को भी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe जरूर कर द कर दो